जी दोस्तों, कितना सब ठीक ठाक। तो अगर आपको यार ये वॉलपेपर पसंद है, इस पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कुछ डिवाइसेस के बारे में बात करने वाले हैं जिन्हें हाइपर ओएस की अपडेट जो है बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली है और कुछ डिवाइसेस के लिए ऑलरेडी रिलीज़ कर दी गई है। अगर आपका डिवाइस इसमें नहीं है तो आप मेरे को कमेंट करके नीचे बता सकते हैं आपका कौन सा डिवाइस है। जब भी कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली है, होपफुली आपको यह पसंद आ जाएगी। तो हाइपर ओएस जो है अब Android 13 के डिवाइसेस में भी देखने को मिलने वाली है। तो सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा, पसंद आती है वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यार यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, मेरा ये ग्रुप है, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है आप कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो मैं सबसे पहले शेयर कर देता हूँ, क्योंकि कभी-कभार यार वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है, तो यहाँ पर आ जाती है इंफॉर्मेशन तो आपको पता चल सके। तो ये हाइपर ओएस है Android 14 एंड Android 13। तो सबसे पहले इंडिया में जो है Xiaomi 12 Pro के लिए ऑफिशियल अपडेट जो है वो 5.2 GB की बहुत बड़ी अपडेट है। हाइपर ओएस की अपडेट 1.010 ULBINXM की जो अपडेट है रोल आउट कर दी गई है मी पायलट टेस्टर के लिए। तो अगर आप उनमें से हैं, अभी तक अपडेट नहीं मिली है तो वेट कीजिए, इसी महीने के एंड तक या मार्च के फर्स्ट वीक में आपको अपडेट मिल जाएगी अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा। उसके बाद अगर आप Redmi Note 11 के यूज़र हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, बट यार एक बुरी न्यूज़ भी है। अगर Redmi Note 11 में Android 14 नहीं आएगा, एंड्रॉयड जो है 13 के साथ ही हाइपर ओएस की अपडेट देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर जो है ग्लोबल में जो है वो अपडेट आ चुकी है Redmi Note 11 की, तो आपको जो है अपडेट इंडिया में भी जो है वो विद इन मंथ देखने को मिल जाएगी। तो मेक श्योर आप Xiaomi community पे जाकर अप्लाई कर दीजिएगा bete testing के लिए, तो जब भी इंडिया के लिए अपडेट आए आपको सबसे पहले जो है अपडेट मिल जाए। अगर आपको पता नहीं है ये कैसे अप्लाई करते हैं, 100% मार्क के साथ मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है Redmi Note 11 यूज़र के लिए। उसके बाद यार अगर आप Poco M5 या Redmi 11 Prime 5G के यूज़र हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। इंडिया के लिए जो है Android 14 के साथ अपडेट जो है वो रिलीज़ कर दी गई है। Poco M5 में फुल रिलीज़ हो चुकी है, बट Redmi 11 Prime 5G में अभी मी पायलट टेस्टर को मिली है। तो धीरे धीरे अपडेट आएगी, तो वेट कीजिए, विद इन 10 टू 15 डेज आपको पब्लिक में रोल आउट होता हुआ नजर आएगा Redmi 11 Prime 5G India में। उसके बाद यार यहाँ पर जो है वो चार डिवाइसेस हैं जिनके नाम है Redmi Note 13 5G, Redmi Note 13 Pro 5G, Redmi Note 13 Pro Plus 5G and Xiaomi 11 Lite NE 5G। तो इनके लिए गाइज चाइना में जो है वो अपडेट रिलीज कर दी गई है हाइपर ओएस की विद Android 14 के साथ। तो इन चारों डिवाइसेस में चाइना में अपडेट आ चुकी है। तो जब चाइना में अपडेट जाती है उसके बाद ग्लोबल जाती है और फिर, फिर जो है इंडिया में आती है। तो आप जो है वो Xiaomi community पे जाकर आप जो है वो अप्लाई कर दीजिए bete testing के लिए। अगर आप ग्लोबल रोम यूज़ करते हैं तो मेरे हिसाब से नेक्स्ट मंथ जो है अपडेट मिल जाएगी, शुरू में ग्लोबल में और एंड में जो है वो इंडिया में मिलेगी। तो लेकर चलिए मार्च के एंड में जो है आपको इंडिया में इन चारों डिवाइसेस के लिए अपडेट जो है वो देखने को मिलेगी Mi Pilot, पायलट टेस्टर के लिए। तो अगर आप सबसे पहले अपडेट कर पाना चाहते हैं तो मस्ट अप्लाई bete testing, तो आपको अपडेट मिल जाए। तो काफ़ी सारे डिवाइसेस को अपडेट मिलने वाली है, बट अभी के लिए यार यही इन्फॉर्मेशन है। अगर आपका कोई डिवाइस है जिसका मैंने नाम जो है अभी नहीं लिया है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, जब भी कोई नई इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। तो यार आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.